अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम अपनी बेबी के लिए वेलवेट के कपड़े से बहुत ही खूबसूरत विंटर सीजन के लिए फ़्रॉक तैयार करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए व्यूअर्स, ये हमारे पास वेलवेट के कुछ पीसेस हैं, इनसे हम फ़्रॉक तैयार करेंगे। और ये हमारे पास कंट्रास्ट पीस है, इससे हम डिज़ाइनिंग करेंगे। तो ये जो पीस है हमने पहले ही कट कर लिए हैं ताकि हमारी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, इसलिए मैंने ये पीसेस पहले ही अलग कर लिए थे। इस पीस से हम फ्रॉक की पेटी तैयार करेंगे। इसकी चौड़ाई हमने 16 इंच ली है और इसकी लंबाई हमने 10.5 इंच ली है। आप अपने अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और ये जो पीस है ये हमारे पास घेर का पीस है। इस तरह के हमने दो पीस कट किए हैं फ्रंट और बैक पार्ट के घेर के लिए। इसकी चौड़ाई हमने 24 इंच ली है और इसकी लंबाई हमने 17 इंच ली है। इसको भी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इन पीसेस से हम अपनी फ़्रॉक के बाजू तैयार करेंगे। इसकी जो लंबाई है वो हमने 16 इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने 12 इंच ली है। बस हम अपनी फ़्रॉक पर हमारे घर में जो कोल्ड ड्रिंक की बोतल वगैरह होती है उससे हम डिज़ाइनिंग करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको डिज़ाइनिंग की अच्छे से समझ आए। अब सबसे पहले हम अपनी फ़्रॉक की पेटी को कट कर लेंगे। हमने जो पेटी के दो पीस कट किए हैं उनको हमने कुछ इस तरह से फोल्ड करते हुए रखना है। इसी तरह हम दूसरे पीस को भी फोल्ड करेंगे। और अगर आप मज़ीद frock design की वीडियो देखना चाहते हैं तो एक बार मेरे चैनल का विजिट ज़रूर कीजिएगा। ये हम अपनी फ़्रॉक की कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम तीरे का निशान लगाएंगे जो हम 5.5 इंच पर लगाएंगे। अब हम कंधे का निशान लगाएंगे, ये भी हम 5.5 इंच पर लगाएंगे। अब हम चेस्ट का निशान 7 इंच पर लगाएंगे। अब हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और बॉक्स बनाकर कंधे को गुलाई में शेप देकर कट कर लेंगे। ये वेलवेट का पीस है इसलिए इस पर ड्रॉ करना मुश्किल हो रहा था तो हमने अंदाजे के साथ ही कट कर लिया है। आपको बताने के लिए मैंने ये निशान लगाए थे। ऊपर की तरफ मैंने हाफ इंच पर तिरछा कट कर लिया है। अब मैं नेक की कटिंग कर लूँगी। नेक की जो लंबाई है वो 3 इंच लेंगे। पेटी पर मैंने डिज़ाइनिंग करनी है इसलिए मैं इसको डीप कट नहीं करूँगी, 3 इंच पर ही इसको मैंने कट करना है। और चौड़ाई में मैंने 2 इंच पर निशान लगाया है। अब गुलाई में शेप देते हुए इसको मैंने कट कर लेना है। व्यूअर्स, फ्रॉक की कटिंग और स्टिचिंग में आपको किसी भी चीज़ की समझ ना आए तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और एक प्यारा सा कमेंट करके भी ज़रूर बताया करें कि आपको मेरी डिज़ाइनिंग कैसी लगती है। ये देखिए व्यूअर्स, हमने फ्रंट और बैक गले को कट कर लिया है। अब हम अपने फ्रॉक के स्लीव कट कर लेंगे। इसको हमने कुछ इस तरह से 4 फोल्ड करना है और लंबाई में हमने 13 इंच पर निशान लगा लेना है। अब हमने इस सिंपल तरीके के साथ इसके कंधे की कटिंग कर लेनी है। सेंटर में हम कट लगा लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने अपनी फ्रॉक के स्लीव भी कट कर लिए हैं। हमने अपनी फ्रॉक की कटिंग मुकम्मल कर ली है। अब हम इसको स्टिच कर लेंगे। सबसे पहले हम पेटी स्टिच करेंगे। पेटी पर हमने सबसे पहले नेक को स्टिच करना है। नेक को स्टिच करने के लिए हमने ये एक्स्ट्रा पीसेस से बैक और फ्रंट पार्ट के लिए पट्टियाँ कट कर ली हैं। इनको हमने कुछ इस तरह से रखते हुए एक पाँव की सिलाई लगा लेंगे और तमाम एक्स्ट्रा कपड़े को हम अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने बहुत ही फिनिशिंग के साथ फ्रंट और बैक गले को स्टिच कर लिया है और इसके अंदर की तरफ कपड़े को करते हुए हमने हैंड स्टिच भी कर लिया है। अब हम अपनी फ्रॉक के फ्रंट पार्ट की पेटी लेंगे। इस पर हमने डिजाइनिंग करनी है। डिजाइनिंग के लिए हमारे पास कोल्ड ड्रिंक की बोतल होती है वो लेंगे।
जो
ये देखिए, ये हमारे पास कोल्ड ड्रिंक की बोतल है। इससे मैंने पहले डिजाइनिंग के लिए पीस कट कर लिए हैं। तो बोतल की फ्रंट और बैक साइड पर जो हार्ड साइड होती है वो हमने पहले ही कट कर दी थी। सेंटर में जो पीस होता है उससे हमने डिजाइनिंग करनी है। तो हमने ये रिंग लिया है।
इसको हमने कुछ इस तरह से बॉटल पर रखना है और ड्रॉ कर लेना है। बाहर की साइड से भी हम इसको ड्रॉ करेंगे और अंदर की साइड से भी हम इसको ड्रॉ करेंगे। तो अगर आपके पास ये रिंग नहीं है तो आप छोटे बच्चे की चूड़ी वगैरह लेकर भी इस तरह से गुलाई में शेप देते हुए रिंग ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपके पास चूड़ी वगैरह भी नहीं है तो कोई भी गोल ढक्कन वगैरह लेकर भी इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। तो अब हमने जो ड्रॉ किया है उसके मुताबिक हम इसको गुलाई में शेप देते हुए बाहर की साइड से पहले कटिंग करेंगे और फिर हम इसको अंदर की साइड जो हमने लाइन ड्रॉ की है गुलाई में शेप देते हुए उसको हमने कट कर लेना है। इस तरह से ये हमारा एक रिंग बनकर तैयार हो जाएगा। रिंग को हमने सेंटर से भी कट कर लेना है। मैं आपको कट करके बताती हूँ कि आपने किस तरह से इसको कट करना है। पहले हम बाहर की तरफ से गुलाई में शेप देते हुए इसको कट करेंगे और फिर हम एक साइड से इसको कट करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से पकड़ते हुए हमने इसको साइड से कट करना है और फिर हमने जो गुलाई में शेप देते हुए अंदर की तरफ पैटर्न ड्रॉ किया है उसको भी हमने कट कर लेना है। और सेंटर से जो हम पीस कट करेंगे उसको भी हम ज़ाया नहीं करेंगे, वो भी हम डिज़ाइनिंग में यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम रिंग कट कर लेंगे और फिर जो सेंटर में पीस है उसको भी हमने गुलाई में शेप देते हुए कट करना है। ये देखिए बस हमने जो पैटर्न ड्रॉ किया था उसके मुताबिक हमने अपने रिंग को कट कर लिया है। अब जहां पर हमने रिंग को कट किया था उधर हमने नोक बना लेनी है दोनों साइड पर, ताकि इसको जब हम पट्टी पर अटैच करें तो आसानी के साथ ये पट्टी के साथ अटैच हो जाए। दोनों साइड पर हमने नोक बनानी है। ये देखिए दोनों साइड पर हमने नोक बना ली है। इसी तरह हमने अपने तमाम रिंग को तैयार किया है। अब सेंटर में हमारा जो पीस कट हुआ था उसको हमने अब कट करना है। कुछ इस तरह से हमने गुलाई में शेप देते हुए इसको ड्रॉ करना है और इसी के मुताबिक हम इसको कट कर लेंगे गुलाई में शेप देते हुए। इस तरह से आप बटन वगैरह बनाकर भी अपनी फ्रॉक पर मुख्तलिफ डिज़ाइन में यूज़ कर सकते हैं। व्यूअर्स, अगर आप एक्स्ट्रा पीसेस से तैयार की हुई फ्रॉक्स वगैरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप मेरे चैनल का विजिट करके देख सकते हैं। और अगर आप अपनी बेबी के लिए पठानी फ्रॉक तैयार करना चाहते हैं बगैर लेसिस का यूज़ किए, हमारे ड्रेसेस वगैरह से जो एक्स्ट्रा पीसेस बच जाते हैं उनसे हमने बहुत ही खूबसूरत और न्यू स्टाइल में पठानी फ्रॉक्स की वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है। अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल का विजिट करके देख सकते हैं। अब हमने रिंग पर अटैच करने के लिए कंट्रास्ट कपड़े से ये पीस लिया है। इससे हमने पट्टियां कट करनी है जिनकी चौड़ाई हमने 1 इंच लेनी है और इसकी लंबाई हमने 10 इंच लेनी है। इसी तरह हमने तमाम पट्टियों को कट करना है। तमाम पट्टियों की लंबाई और चौड़ाई हमने बराबर रखनी है। ये देखिए एक पट्टी हमने कट कर ली है। इसी तरह हम तमाम पट्टियों को कट कर लेंगे। सबसे पहले मैं आपको स्टिच करना बताती हूँ कि आपने इसको स्टिच कैसे करना है। दोनों साइड से कुछ इस तरह से आपने कपड़े को फोल्ड करना है और दोबारा से कुछ इस तरह से पट्टी को फोल्ड करना है। इस तरह से तमाम पट्टियों को आपने किनारे पर सिलाई लगानी है। ये देखिए हमने तमाम पट्टियों को स्टिच कर लिया है। अब हमने जो रिंग तैयार किए थे उन पर हमने इन पट्टियों को अटैच करना है। अब हमने इन पट्टियों को रिंग पर कैसे अटैच करना है वो मैं आपको बताती हूँ। आपने जो सिलाई वाली साइड है वो बाहर की तरफ करनी है और दूसरी साइड अंदर की तरफ करते हुए रिंग पर पट्टी को अटैच करना है। इसी तरह हमने तमाम पट्टियों पर सिलाई वाली साइड को बाहर की तरफ करते हुए और दूसरी साइड को अंदर की तरफ करते हुए अटैच कर लेना है। ये देखिए कुछ इस तरह से आसानी के साथ अगर आप नोक बना लेंगे आगे की साइड पर हमारे रिंग के, तो आसानी के साथ तमाम रिंग पर पट्टियाँ अटैच हो जाएंगी। ये देखिए कुछ इस तरह से अटैच होने के बाद इसकी शेप आएगी। आप किसी भी कलर की बॉटल से ये रिंग तैयार कर सकते हैं, क्योंकि बाहर की तरफ तो हमारे रिंग नज़र नहीं आएंगे, इन पर कपड़ा अटैच हो जाएगा। ये देखिए दो रिंग हमने तैयार कर ली है। इसी तरह हमने तमाम रिंग को तैयार कर लेना है। इस तरह से जो डिज़ाइन बनाए जाते हैं उनकी वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना किया करें, मुकम्मल देखा करें ताकि आपको अच्छे से समझ आए डिज़ाइनिंग की। ये देखिए हमने जो रिंग के आगे की साइड एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको हमने कैसे बंद करना है वो मैं आपको बताती हूँ। हमने UHU की मदद से इसको आगे की तरफ से UHU लगाना है और ऊपर की तरफ इसको कपड़े को अटैच कर लेना है। इसी तरह हम दूसरी साइड की नोक पर भी UHU लगा लेंगे जो हमने रिंग तैयार किया था, और उस पर कपड़े को रखते हुए दबाएंगे तो आगे से हमारा कपड़ा बिल्कुल बंद हो जाएगा और हमारा रिंग बाहर की तरफ भी नज़र नहीं आएगा। इसी तरह हमने तमाम रिंग के एक्स्ट्रा कपड़े को आगे से फोल्ड कर लिया है। ये देखिए कुछ इस तरह से हमारे रिंग बनकर तैयार हुए हैं। अब इनको हमने फ्रॉक पर कैसे अटैच करना है वो भी मैं आपको मुकम्मल तरीका बताऊंगी, तो आप वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, मुकम्मल देखिएगा। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको तरीका बताऊंगी कि आपने इनको अटैच कैसे करना है। पहले हमने एक पैटर्न ड्रॉ करना है अपनी फ्रंट पार्ट की पेटी पर, उस पर हमने चरमा डोरी को अटैच करना है, फिर हम इस पर ये रिंग अटैच करेंगे। वेलवेट के कपड़े पर हमने जो पैटर्न ड्रॉ किया था वो आपको शायद कम ही नज़र आ रहा होगा, लेकिन जब हम इस पर चरमा डोरी अटैच कर लेंगे तो आप अच्छे से समझ लीजिएगा कि हमने ये पैटर्न किस तरह से ड्रॉ किया था और इस पर हमने किस तरह से चरमा डोरी को रखते हुए अटैच करना है। तमाम हमने जो लाइन ड्रॉ की है उस पर हमने रखते हुए चरमा डोरी को अटैच कर लेना है। सेंटर में भी हमने चरमा डोरी को अटैच कर लेना है। ये देखिए व्यूअर्स, हमने कुछ इस तरह से पैटर्न को ड्रॉ किया था चरमा डोरी को अटैच करते हुए। अब ऊपर की तरफ जो इसकी नोक है उधर हमने ये रिंग तैयार किए हुए हैं, उनको हमने रखते हुए अटैच कर लेना है। हमने कुछ इस तरह से तमाम चरमा डोरी के एंड पर रिंग को रखते हुए अटैच करना है। ये देखिए हमने तमाम चरमा डोरी पर रिंग को अटैच कर लिया और हमने जो बटन तैयार किए थे वो हमने सेंटर में रखने हैं कुछ इस तरह से। ये देखिए एक फ्लावर की शेप में तैयार हो जाएगा हमारा डिज़ाइन।
और
ये डिज़ाइन बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था, बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि हमने बॉटल से तैयार किया है। ये देखिए अब हम इनको स्टिच कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने UHU की मदद से सेंटर में जो बटन अटैच किए हैं उनको हमने कपड़े पर अटैच कर लेना है। इसी तरह स्टेप बाय स्टेप तमाम बटन को हम कपड़े पर अटैच कर लेंगे। इस तरह से हम स्टिच करने में आसानी होगी हमें तमाम बटन, और हमारे जो रिंग है उनको भी हमने नीचे की तरफ UHU की मदद से पहले अटैच कर लेना है और फिर हमने सुई की मदद से इनको चारों साइड से पक्का करना है। और हमारी रिंग की जो ओपन वाली साइड है उसको हमने ऊपर नीचे की तरफ रखते हुए रिंग को बंद कर लेना है।
हम
हमारे रिंग की जो ओपन साइड है वो हमारी चरमा डोरी की नोक पर आएगी, तो हमने उनको सुई की मदद से स्टिच नहीं करना, उसको हमने मशीन की मदद से स्टिच कर लेना है। इस तरह से हमारा रिंग बहुत ही अच्छे से मजबूत तरीके के साथ फ्रॉक के साथ अटैच हो जाएगा।
बाकी
जो हमारे रिंग और बटन है उन पर हम सिलाई नहीं लगाएंगे, उनको हम जैसे तुरपाई करते हैं नीचे की तरफ से हम नीचे से इसको तरपाई कर लेंगे, ऊपर की तरफ हमारा वो सिलाई नज़र नहीं आएगी। इसी तरह हम बटन को स्टिच करेंगे। इसी तरह हमारी जो रिंग गुलाई में शेप दी है उन पर हमने टांके लगा लेने हैं। व्यूअर्स, मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको फ़्रॉक की cutting और स्टिचिंग अच्छे से समझाऊं। अगर आपको फिर भी किसी चीज़ की समझ नहीं आती तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये देखिए, हमने तमाम रिंग को अटैच कर लिया है। अब हम इनको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने अपने तमाम रिंग की जो ओपन साइड थी उनको मशीन की मदद से स्टिच कर लिया है। अब हमारे रिंग की और बटन की जो बाहर वाली साइड है उनको हमने हैंड स्टिच कर लेना है। ये देखिए व्यूअर्स, तमाम रिंग को हमने हैंड स्टिच कर लिया है। अब हम अपनी फ्रॉक के दोनों पार्ट को अटैच कर लेंगे सिंपल तरीके के साथ। ये देखिए, दोनों पार्ट को हमने अटैच कर लिया है। अब हमने जो घेर कट किया था उसको हम पेटी पर अटैच कर लेंगे। घेर की नीचे वाली साइड पर हमने जिग जैग लेस को और चरमा डोरी को अटैच कर लिया है कुछ इस तरह से। इसी तरह हमने बैक पार्ट पर भी अटैच किया है। अब इस पर हमने प्लेट्स डालते हुए इसको अपनी पेटी पर अटैच कर लेना है। हमने कुछ इस तरह से सिंपल तरीके के साथ तमाम घेर के कपड़े पर प्लेट्स डाल लेने हैं और इसको अपनी पेटी पर अटैच कर लेना है। इसी तरह हम बैक साइड पर भी सिंपल तरीके के साथ प्लेट्स डाल लेंगे। ये देखिए बस, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने फ्रंट और बैक साइड पर प्लेट्स डाल ली हैं। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये घेर बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह हमने बैक साइड पर भी प्लेट्स डाली हैं और फ्रंट साइड पर भी। अब हमारे जो स्लीव है उनको हम अटैच कर लेंगे। स्लीव पर भी हमने जिगजैग डोरी अटैच की है। अब हमने सिंपल तरीके के साथ स्लीव को रखते हुए अटैच कर लेना है। ये काम हमने ऑफ कैमरा ही कर लिया था ताकि हमारी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। ये देखिए बस, बहुत ही फिनिशिंग के साथ दोनों साइड पर हमने अपने स्लीव को अटैच कर लिया है। अब हम अपनी फ्रॉक की फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए बस, मुकम्मल स्टिच होने के बाद हमारी फ्रॉक की फाइनल लुक कुछ इस तरह से आई है। हमने इस पर बीड्स भी अटैच कर लिए हैं और हमारे जो रिंग की ओपन साइड थी जिधर हमने मशीन की मदद से सिलाई लगाई थी उस पर भी हमने बीड्स अटैच कर लिए हैं ताकि हमारी सिलाई नज़र ना आए। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको आज का डिज़ाइन कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।